साल 1949 इसवी में अस्टार्ट हुआ एक विश्वस्तरिय यूद्ध जिसे हम दिवतिय विश्यूद्ध के नाम से जानते हैं। इस यूद्ध में पूरी दुनिया दो भागों में बढ़ गई थी। एक तरफ जहां मित्र राष्ट ब्रिटेन, रूस, अमेरिका और चीन था वहीं दूसरी तरफ धूरी राष्ट इटली, जर्मनी और जपान था। तो दोस्तों ये जो दिवतिय विश्यूद्ध था वो 1945 तक चला। 1945 वह साल था जब ये युद्ध समाप्त हुआ। Second World War के अंदर विजेता राष्टों में जो जीत करके लोग आएं, जीतने वाले देशों में सामिल था अमेरिका, सामिल था USSR यानी रसिया और सामिल था फ्रांस और ब्रिटेन यानी United Kingdom तो दोस्तों कुंदन गौसिप के इस निव वीडियो में फिर से आप सभी क्या स्वागत हैं। तो ये चारों के चारों देश बिजेता राष्ट बनके आएं, जीतने वाले राष्ट बनके आएं। इन चारों देशों के बीच सब कुछ सही चल रहा था। इन चार देशों में से जो USSR हुआ करता था जिसे आप सुवियत रूस के नाम से जानते हैं। ये अपनी एक विचार धारा जिसका नाम था साम्मेवादी विचार धारा। उस विचार धारा के कारण ये पहले से उन तीन देश अमेरिका फ्रांस और बिटेन को पसंद नहीं था। ध्यान से समझेगा दोस्तों कई बार ऐसा होता है दोस्तों कि आपके ग्रुप में एक मित्र ऐसा आ जाता है जो कि आपको मजबूरी में साथ रखना पलता है। चार धारा के थे तो यहां पर असल में दोस्तों कुण्जी वादी वर्सेस समय वादी जीतने वाले देशों के बीच में ही आपसी टसल थी इस बात को लेकर इस टसल में अमेरिका अपने आपको सबसे बड़ा देश सिध्र कर चुका था। जाहिर सी बात है आपके मन में एक सवाल उट रहा होगा कि आखिर कैसे। तो मैं बता दू दोस्तों द्यूतिय विच यूद को खत्म करने वाला जो देश था वह अगस्त के पहले वीक में जपान के दो बड़े सहर हीरो सीमा और नागा साकिक में परमाडू बम गिरा कर अम इस नौ बजे के बीच में अमेरिकी वायू सेना ने जपान के हीरो सीमा नमक सहर पे दुनिया का पहला परमाडू बम जिसका नाम लिटिल वॉय था वो गिराया था अब से कुछ देर पहले एक अमरीकी जहाज ने हिरोशिमा पर एक बम गिरा कर दुश्मन के यहां भारी त के तीन दिनों बाद 9 अगस्त 1945 को अमेरिका ने जपान के ही नागा साकी सहर पे फैट में नामक दुनिया का दूसरा परमाडू बम गिराया था जिसके कारण जपान के उस समय के ततकालीन बिदेश मंत्री मामेरू संगन्सु ने दूतिये विस्यूद में आत्म समर्पण कर दिया जिसके बाद दूसरे भी स्यूद की समापती हो गई बेरे बिदिस्ट आ ले जए वोर्स रद इन हुमन प्यूमन हिस्त्री वोल्वर मौर 2 ला इनल वश्य है लिव और फे उर वोप बरी का लूमें इसी के कारार दोस्तो अमेरिका जीतने वालों देशों में अपने आपको सर्व सकती साली वह बड़ा सावित कर चुका था उस समय दुनिया को नहीं पता था कि अमेरिका के पास इतने घातक हतियार भी है यहां पर दोस्तो इन चारों देशों दे मिलकर सेकेंड वर्ल्ड वर में जर्मनी जपान इटली इन्हें संयुक्त रूप से हरानी की कोशिसे की थी लेकिन अचानक एक देश अचानक सबसे आगे निकल गया और पूरे 20 स्यूद को समाप्त करवा दिया ऐसी इस्तिती में आप समझ रहे होंगे दोस्तों यूएसेसार और अमेरिका के बीच में इगो का क्राइसिस हो गया आत्मसमान की बात आगए आपसी लड़ाई ये हो गई कि हम में से बड़ा कौन दोस्तों इस बड़े कौन की लड़ाई के अंदर जो यूएसेसार था इस यूएसेसार ने यूएसे को अपना दूसमन मान लिया इसने हमारे साथ धोका किया है बिना बताए इसने परमाडु बम बना लिया USSR का कहना था जब साथ में थे तब हमें बताना चाहिए था ऐसी स्थिती में दोस्तों अमेरिका और USSR अपनी अपनी राह पकड़ कर आगे निकल लिये और लड़ाई के सबसे बड़ा कारण था दोनों में बड़ा कौन इस बड़े कौन के लड़ाई में USA और USSR जीतने के बाद भी एक दूसरे के दूस्मन बन बैठे और यह दूस्मनी शुरू हुई 1945 से और 1945 से दुनिया ने एक नई लड़ाई देखी और इस नई लड़ाई के अंदर युद्ध बम गोले तो कहीं नहीं चलाए गये लेकिन बम गोलों के अस्थान पर इन दोनों ने दुनिया के बिभिन्ने देशों में आपस में अपने अपने लोगों को लड़ाया और अपने अपने लोगों को लड़वाने के इसी हुनर को सीत युद्ध नाम दिया गया असल में जो यहां से आगे जो होने वाली लड़ाई थी जो 1945 से सुरू हुई थी ये लड़ाई अब इस बात की थी कि दुनिया में किसके समर्थन में सबसे ज़्यादा देश साथ खड़े होते हैं ज़्यादा देश खड़े करने के लिए अमेरिका ने अपने जैसे देशों का अवाहन किया जो पूंजी बाद में विश्वास रखते हैं वो एक हो जाए उनकी सुरक्षा की गरांटी मैं देता हूँ ये अमेरिका का कहना था और सुरक्षा की गरांटी देने के लिए अमेरिका ने एक टर्म का निर्माल किया इसका नाम था दोस्तो नाटो नाटो नोर्थ अंटलाटिक ट्रिटी और्गनाजेशन जिसका निर्मार चार अप्रिल उन्नी सो उन्चास को अमेरिका के वासिंटन सहर में हुआ था जिसका मुख्याले बेल्जियम के ब्रूसेल सहर में इस्थित है आपको बता दू अमेरिका द्वारा इस और्गनाजेशन में एक कसमे खाई गई थी कि यदि किसी ने भी हमारे चाहने वालों पर अगर हमला किया वह अमेरिका पर हमला माना जाएगा और अमेरिका पर हमले का मतलब है पर माडू बम से पीमित होनी के लिए तयार हो जाना ये अमेरिका का कहना था शुरुआती दोर पर तो इस संगठन नाटो में केवल तीन से चार देश थे लेकिन वर्तमान की बात करें तो दोस्तों 2022 में नाटो में करीब 30 देश सामिल है मुझे यकीन है आप सभी को नाटो संगठन के बनने का करण क्यूं बनाया गया इसका करण आपको समझ में आया होगा तो अब अलविदा दोस्तों मिलते हैं अपने अगले वीडियो में